हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं EasyShare App के बारे में। तो EasyShare App जो है वो मेनली अगर आपने कोई नया फ़ोन ख़रीदा है और इस फ़ोन का सारा जो डेटा है वो आप उसमें ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो उसके लिए मेनली जो है वो EasyShare इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन बाकी की जो चीज़ें हैं, मान लीजिए आपको किसी और को भेजनी है और आपको ऐसा लगता है कि ब्लूटूथ से बहुत समय लग रहा है, तो आप EasyShare से उसको भेज सकते हैं। तो बाकी के जैसे आपके शेयरिंग एप्लीकेशंस होते हैं, जैसे कि आ, आपका हो गया शेयर इट या इसके अलावा जेंडर, ये जो एप्लीकेशन है इनको अगर आप एक हम कहें कि सब्सटीट्यूट या ऑप्शन चाहते हैं तो EasyShare एक अच्छा ऑप्शन है। तो इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इसके अंदर कौन से कौन से फंक्शंस आपको मिलते हैं, सभी के बारे में बात करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको करनी होगी और वो ये है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ ही साथ नीचे जो बेल आइकॉन दिख रहा है उसके ऊपर भी क्लिक कर दें ताकि हमारे नए वीडियो का अपडेट भी आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आपको पहले दिखा देता हूँ कि EasyShare आपको प्ले स्टोर पे कहाँ मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए EasyShare मेरे हिस्ट्री के अंदर पहले से मौजूद है और कुछ इस तरीके का जो है वो इसका लोगो आपको नज़र आता है। Ultra fast file transfer, free and no ads. तो इसके अंदर ऐड वगैरह भी नहीं आएंगे आपको। 4.6 स्टार की रेटिंग मिल चुकी है और 100 मिलियन प्लस डाउनलोड्स यहाँ पर मिल चुके हैं। तो ऐप जो है वो खासा रिलायबल है, काफ़ी लोगों ने review भी कर रखा है, स्टार रेटिंग भी अच्छी है। तो चलिए और समय ना गवाते हुए सीधा ऐप के अंदर चलते हैं। तो ये वीवो EasyShare है, तो वीवो ने इस ऐप को जो है वो ओन कर रखा है। तो यहाँ पर ये थोड़ी बहुत अपनी इंट्रोडक्शन दे रहा है, पहचान करा रहा है कि कैसे आप चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये एक और ऑप्शन मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। तो शायद आप इससे जो है वो आप स्क्रीन को कास्ट भी कर सकते हैं, यानी कि आपके पास अगर कोई डिवाइस है तो उसको आप कास्ट भी कर सकते हैं। देखते हैं वो ऑप्शन अंदर मिलता है या नहीं। यहाँ पर स्टार्ट पर दबाएं तो ये देखिए आपको फ़ोन क्लोन का भी ऑप्शन मिलता है। Clone data from old phones to new phones in one tap. तो आपको बस क्लिक करना है कि ये आपका पुराना फ़ोन है या नया फ़ोन है, उसके हिसाब से वो जो है वो आपके डाटा को क्लोन करेगा। तो ओल्ड फ़ोन पर क्लिक करें। Modify system settings for normal connection, please ensure that allow to modify system settings which is enabled, it has been engaged. तो कुछ एडिशनल सेटिंग्स इसको चाहिए होंगी। तो अभी ये जो अलाउ मॉडिफाई सिस्टम सेटिंग्स ये अभी हमारा ऑन है, तो हमें कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए इस फ़ोन के ऊपर के सारे के सारे जो ऐप्स हैं वो सारे मुझे यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। और इनमें से अगर कोई भी ऐप मैं वहाँ पर भेजना चाहूँ तो यहाँ पर मैं सेंड पर दबा देता हूँ।
यहाँ पर किसी एक एप्लीकेशन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। चलिए ये स्पीड टेस्ट वाला एप्लीकेशन यहाँ पर सेंड दबाएंगे। तो सेटिंग्स में फ़िलहाल ये तो ऑन ही है, फिर भी ये क्यों पूछ रहा है मुझे पता नहीं, देखते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जो है वो हमारा यहाँ पर एक सिक्योरिटी कोड बन चुका है। तो इसको अगर कोई स्कैन कर लेगा तो डायरेक्टली जो भी फाइल मुझे शेयर करनी है वो शेयर हो जाएगी। तो ये क्यूआर कोड स्पेशली हमारे लिए बना है। तो जिस किसी आदमी को आ, वो एप्लीकेशन चाहिए वो अपने फ़ोन का कैमरा ओपन कर लेगा इसी ऐप के अंदर, और फिर इसके ऊपर जैसे ही पकड़ेगा तो ये क्यू आर कोड जो है, तो ये क्यू आर कोड जो है वो स्कैन हो जाएगा और एप्लीकेशन जो है वो अपने आप उसके फ़ोन में आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसके अंदर जो है वो कुछ भी सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर एक्सेप्ट पर दबाएं तो ये देखिए आपको ये स्कैन हो रहा है, नियर बाई डिवाइसेस आपको दिख सकती हैं। तो अगर कोई नियर बाई डिवाइस यहाँ पर पॉपअप होता है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो भी फाइल आ जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि क्यूआर कोड स्कैन करके फटाक से फाइल आ जाए तो उसका भी ऑप्शन आपको मिलता है। यहाँ पर स्कैन क्यूआर कोड में मैं क्लिक करूँ तो ये देखिए ये मेरा कैमरा खुल गया है। फिलहाल कोई कोड इसके सामने नहीं है, लेकिन जैसे ही आप कोड के सामने कैमरा पकड़ेंगे तो ये जो है वो अपने आप स्कैन कर लेगा। तो इस तरीके से जो है वो आप कोई भी चीज़ यहाँ पर रिसीव भी कर सकते हैं। ये हम बाहर आ गए, माफ़ कीजिएगा। जी हाँ, ये हम इसके अंदर फिर से आ चुके हैं। यहाँ पर आप कोई सी भी फाइल हो, यहाँ पर आपके इंस्टॉल ऐप्स हैं, आप चाहें तो इसमें से ए पी के फाइल्स कुछ कुछ मेरे पास हैं, तो वो ए पी के फाइल्स भी आप डायरेक्टली किसी को भी भेज सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर वीडियोस में जाए तो वीडियोस में भी आप जो भी वीडियो चाहें यहाँ पर डाल सकते हैं। पिक्चर्स में भी अगर कोई पिक्चर्स हैं उनको भी सेंड या रिसीव कर सकते हैं। म्यूज़िक फाइल्स हैं उनको भेज सकते हैं। कुछ नॉर्मल फाइल्स है, ये देखिए सारे मेरे फ़ोन के अंदर के जो भी फोल्डर्स हैं सारे मेरे सामने खुल चुके हैं। यहाँ पर जो भी फाइल्स होंगी मुझे यहाँ पर दिख सकती है। यहाँ पर व्हाट्सएप में जाऊँ तो यहाँ पर मीडिया में कुछ ऑडियो इमेजेस वगैरह चीज़ें हैं तो वो भी मैं यहाँ पर देख सकता हूँ। और भी कुछ कुछ चीज़ें हैं। यहाँ पर डीसीएम में जाऊँ तो आ, मेरे कैमरा में से कोई चीज़ मुझे सेंड करनी है तो उसका भी देखिए मुझे ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर चाहूँ तो मैं कॉन्टैक्ट्स को भी भेज सकता हूँ। तो कोई कॉन्टैक्ट्स मान लीजिए मुझे भेजना है, ये वाला कॉन्टैक्ट मुझे भेजना है, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, डायरेक्टली यहाँ पर सेंड दबाएंगे तो जिसे भी सेंड करना है वो हो जाएगा। तो बेसिकली आपके एक ब्लूटूथ डिवाइसेस जो है या ब्लूटूथ से शेयरिंग जो है उसको अगर आप ऑप्शन चाहते हैं तो ये एक बहुत बढ़िया चीज़ है। यहाँ पर थ्री डॉट्स पर क्लिक करें तो यहाँ पर देखिए web share, phone clone, share easy share application, storage location भी आप सेट कर सकते हैं, यानी कि जो भी कोई रिसीव्ड चीज़ें होगी वो कहाँ पर जाएंगी ये भी आप तय कर सकते हैं। और यहाँ से आप चाहें तो साइन इन भी कर सकते हैं, हालांकि उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप विदाउट साइन इन करे भी इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल ज़रूर कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का ये एप्लीकेशन है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और आपको अगर कोई भी चीज़ आपके ओल्ड फ़ोन से न्यू फ़ोन में क्लोन करनी है तो उसके लिए भी बहुत सही ऑप्शन ये साबित हो सकता है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।